हेलो फ्रेंड, Saini terrace में आप लोगों का स्वागत है। मैं amarjeet और आप देख रहे हो Saini terrace kitchen garden। तो देखिए, जो सब्जियों में बदलाव आया है, मैं आज उसकी दो दिन के बाद आपको दिखा रही हूँ अपडेट, क्योंकि मैं दो दिन से छत पे नहीं आ रही थी और जो आपको वीडियो आई है वो मैंने दो दिन पहले बना रखी थी, तो वो डाली थी, क्योंकि मैं दो दिन से घर से बाहर जा रही थी। तो आज मैं वीडियो बना रही हूँ और आपको दिखा रही हूँ। डस्ट काफ़ी ज़्यादा हो गई है पौधों पर। और ये जो आप देख रहे हैं, ये बैंगन का पौधा, ये पुराना बैंगन का पौधा है और इसमें ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो गई है और फ्लावरिंग भी अच्छी हो गई है। तो इसमें क्या बदलाव आया है देखिए, ये पहले इसमें कांटे नहीं थे, अब की बार इसके पत्तों में कांटे हो गए हैं और फ्लावरिंग अच्छी हो गई है। पानी की हो रही है तो पानी दूंगी। दो दिन से मैंने पानी नहीं डाला है अपनी जो terrace है उसके पौधों में। तो क्या होता है, जब हम हवा भी चलती है और धूप भी होती है तो पानी नहीं डालते हैं, तो पौधे देखिए इस तरह से इनकी ग्रो बैग ज़मीन में तो चल भी जाता है दो चार दिन, लेकिन terrace पर जो सीमित मिट्टी होती है तो उसमें पानी की ज़रूरत पड़ती है। और ये मेरा धनिया देखिए, पूरा धनिया बाहर आ गया है, मिट्टी से निकल गया है, यानी कि जर्मिनेशन अच्छा हो गया है इसका। ये गर्मी वाला धनिया था और सर्दी वाले धनिए में क्या होता है कि जल्दी उसमें बीज बनने लगता है, फ्लावरिंग आ जाती है और जल्दी बीज बनता है। तो ये स्पेशल गर्मी का धनिया है, देखते हैं इसके कैसे रिजल्ट हैं। और ये रहे मेरे बीज, देखिए तीसरा पत्ता इन सभी में जो मैंने बीज लगाए हुए हैं, ये ककड़ी खीरा वगैरह के, तो तीसरा पत्ता इनमें आ रहा है। और गर्मी होने लगी है थोड़ी, तो पौधों का देखिए कैसे मुंह से लटके हुए हैं और ऊपर से इनकी पत्तियां डंडियां लटकी हुई हैं। पानी की इनको ज़रूरत है अभी, तो अभी मैं वीडियो शूट करने के बाद इनमें पानी डालूंगी। शाम का टाइम है वैसे। ये देखिए, ये है मेरा बथुए का पौधा और इसमें से अगर बीज अच्छा निकला तो दो तीन साल मैं इस एक पौधे से अपने गार्डन में बीज उगा पाऊँगी और बथुआ, अच्छा बथुआ हमें मिलेगा खाने को। और ये मूली की अपडेट है, देखिए मूली में फ्लावरिंग खूब है और फलियों की देखिए नोट्स, ये जो फूल गिर जाता है वहाँ पे फली बनने लगती है, तो इसकी फलियों का बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। अगर हम ऐसे ही खाते हैं तो सैलड ऐसा लगता है जैसे मूली खा रहे हों। और इसकी सब्जी भी बनती है, सब्जी भी बनाते हैं हमारे यहाँ पे इसकी। और ये रही पालक, पालक भी देख लीजिए, दो टू लीव्स निकल आई है और ये थोड़ी घनी हो गई है क्योंकि मैंने बीज ज़्यादा डाल दिया था। तो मैं इसको थोड़ी, जब ये बड़ी हो जाएगी तो मैं इसको बीच बीच से निकाल दूँगी, तो थोड़ी हल्की कर दूँगी।
और इन जो ये बीज मैंने इधर लगाए हुए हैं, इनमें भी तीसरा पत्ता, चौथा पत्ता आ रहा है। तो तोरी के दो तीन ही बीज उगे हैं लौकी के ज़्यादा उगाए हैं और लौकी के तो कई बीज उगाए हैं। देखते हैं कितने चलते हैं, कितने नहीं। तो इनकी देख लीजिए, ये इनमें भी चौथा या पांचवा पत्ता ऐसे निकल रहा है, किसी में चौथा निकल रहा है तो किसी में तीसरा निकल रहा है, ऐसे निकल रहे हैं इनमें पत्ते। और जो मैंने करेले की बेलें लगाई थी, करेले की बेलें अब ग्रोथ करने लगी हैं, थोड़ी ऊपर निकल आई हैं ये, और जड़ इनकी अभी नीचे पकड़ रही है जड़ अच्छी तो ऊपर से इनकी बेल छूटने लगी है अभी। और ये रहे मेरे प्याज, देखिए जो कंटेनर्स में प्याज लगे हैं, ये हर रोज़ सूख जाते हैं और आज दो दिन के बाद तो देखिए इनकी हालत कैसी हो गई है और मंकी भी इनको खाते रहते हैं। जो इन तीन कंटेनर में लगाई थी, इनकी भी अच्छी पोजीशन हो गई है। और देखिए इधर भी सारे कंटेनर पानी के हो रहे हैं। और ये रही मेरी बीन्स, देख लीजिए अभी दूसरे से तीसरा पत्ता इनमें निकलने लग रहा है। और सभी पौधों में अभी पानी दूंगी क्योंकि कुछ पौधे ऐसे हैं जिनकी गुड़ाई होनी है। देखिए ये कंटेनर यानी कि क्यारी कह लीजिए, क्योंकि इसमें घास सी उगने लगी है। देखिए ये जो एक्स्ट्रा जो है जिसकी ज़रूरत नहीं होती है। और अगर हम ऐसी सॉफ्ट मिट्टी बनाते हैं, वैसे गुड़ाई की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन जो घास भी उगाता है। और वैसे तो बरसात होने का मौसम आज फिर बन गया है, बादल छा गए हैं खूब सारे, तो हो भी सकती है। और अगर नहीं हुई तो सुबह मैं इसमें गुड़ाई करूँगी, लग, लगा तो शाम को दूँगी, नहीं तो अगले दिन पानी दे दूँगी। फिर अगर बरसात होती है तो वो दे देगी फिर पानी बरसात। और एक मेरा यहाँ पे ये करेले का पौधा भी उगाया है, एक मैंने बीज यहाँ पे डाला था इसमें कि देखती हूँ इसमें कैसा ग्रो होएगा करेला, क्योंकि गहराई तो अच्छी है। और ये देखिए डंडी गार्डन के वेस्ट में जो मैंने डाला हुआ था, गार्डन का वेस्ट इस क्यारी में नीचे, उसमें डंडी मैंने ये बेल एक्स्ट्रा थी जो काटी थी, तो उसमें से ये देखिए कैसे उगाई है डंडी से। मनी प्लांट जो होता है उसमें इसकी नोट्स से पत्तियां निकलेंगी अभी। तो फिर से दबा देती हूँ इसी में। तो इसकी ये अपडेट है। और ये देखिए प्याज मंकी महाराज जी खा गए हैं, मैंने नहीं हार्वेस्ट किया इनको, और लग रहा है ऐसे जैसे कि ऊपर से इसकी पत्तियां तोड़ी गई हैं, लेकिन मंकी खाते हैं और काफ़ी बीच बीच में इनको उन्होंने निकाल कर ऐसे ही फाड़ कर डाल दिया है इधर उधर और कुछ खा भी जाते हैं। और भिंडी का ऐसा है, कहीं निकल रही है, कहीं नहीं निकल रही है तो देखिए। और तो वीडियो अच्छा लगता है, please like कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और ये देखिए, ये सबसे पहले मैंने रिपोर्ट किया था पौधा और अच्छी ग्रोथ पर है ये भी, फ्लावरिंग फ्रूटिंग होने फ्रूटिंग अभी नहीं आई है, फ्लावरिंग हो गई है, अच्छी ग्रोथ, पत्तियाँ अच्छी निकल आई हैं। तो अभी देख लीजिए, इधर ये मिर्च और टमाटर, मिर्चें भी इसमें अच्छी बन रही हैं नीचे, ऊपर टमाटर भी चल रही है, इसमें फ्लावरिंग होने लगी है, इसमें कुछ फ्रूटिंग है, कहीं फ्लावरिंग है। तो ये रही मेरे गार्डन की अपडेट, देख लीजिए कैसा लगा आपको वीडियो और मेरे पौधों की अपडेट। तो ये मिर्च में देखिए कितना अच्छा ये गोल मिर्च है, आपके साथ वीडियो शेयर किया था, फुटा अच्छा फुटाव आया है इसमें भी। तो ये मिर्चियाँ भी देख लीजिए, काफ़ी सारी मिर्चियाँ उग गई हैं मेरे गार्डन में, उधर प्याज में भी उग गई हैं। तो अगली वीडियो में मिलते हैं फिर।